हेलो एवरीवाइन कैसे आप लोग आई होप कि तुन सब ठीक हो हमने शुरू किया तब मेटल नर्जी फॉम क्लास 10 ऑप महरस्ट अबोर जो की साइन्स फन का चाप्टर है कौन सा चाप्टर है नीचे कॉमेंट करके बता देना और आज इसमें हम देखने वाले हैं लेक्चर नमबर 6 लेक्चर 12345 उपर के आई बटन में मिल जाएगा बच्चो और सुमें मिल बात सुनों इसमें आज हम देखने वाले आप आउट को रोजन ऑप मेटल्स मतलब मेटल्स का सत्यानास कैसे होता है हम देखेंगे कि उस सत्यानास को हम कैसे बचा सकते मतलब प्रेवेंशन और हम कौन से कौन से तरीके का यूज करते हैं कौन सा कौन सा जुगाड है जैसे कि galvanizing, tinning, anodization, electroplating and alloying सभी चीजों को बहुत अच्छा conceptually देखेंगे पचो अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को फट सब्सक्राइब कर दो और आपक पर मिलते रहते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अब सीखते corrosion of metals के बारे में यहाँ पर गाड़ी दिख रही होगी यह गाड़ी दीरे दीरे इस पर जंग लग रहा है क्या लग रहा है इस पर जंग लग रहा है इसी जंग के लगने को मतलब गाड़ी का सत्यानास होने को अइलन का, कॉपर का, अलुमीनियम का, अलग अलग metals का हम देखेंगे इससी सत्यानास को कहते हैं corrosion of metals बहुट अच्छे से देखेंगे तो बच्यो तो corrosion of metal हम कहां पर देखने वाले हैं, यहां पर देखने वाले हैं, हम corrosion को इस point पर देखेंगे, ये वाले frame में देखेंगे, देखो ये lecture मैंने एक पर और record किया था, मगर उसका हो गया था सत्यानास, कल आपने देखा होगा, अब आज तो मुझे लग रहा है कि सब सही जा रहा अब बाकी बाद में, तो students, हम देख रहे थे corrosion of metals, अब सबसे पहला सवाल उठता है कि what is meant by corrosion, corrosion का मतलब क्या होता है, और फिर यहां पर पूछा है, have you seen the following things, यह सारी चीज़े क्या तुमने कभी देखी है, अचा, corrosion का मतलब तो मैंने आपको बताया था, metals का सत्यानास हो जान डिगरेड हो जाना, और यह सारी चीज़े तुमने कभी न कभी देखी होंगी, यहां पर कुछ सारी चीज़े लिखी है कि कुछ चीज़ो, जो तुमारे building वेगरा में जो rod होता है, यहां पर जो copper vessels होता है, यहां पर सब कुछ लिखा हुए, देखो, जो यहां पर photo में लिए, आचलो कोई बाद नहीं, लगा दिया आप, अब इधान से सुनो, इसी तरीके से, why do silver articles turn blackish while copper articles turn greenish, जो silver की चीज़े होती है, जो चांदी होता है, जैसे तुमारे पाओं में पाया लोगा, अगर तुम्हें कोई लड़की होता हो, ठीक है, तो जो silver की चीज़े होती ह यह कैसा हो जाती है, blackish हो जाती है, और जो copper की चीज़े होती है, कि तुमारे घर पे कुछ copper का होगा, तो वो थोड़ा तो से greenish हो जाता है, क्योंकि ask pass का जो gas है, atmosphere में, moist air में जो gas present है, वो उसके साथ react करता है, similarly gold और platinum react क्यों नहीं करता है, यह भी एक सवाल है, हमेसा glitter क्यो करते रहता है, क्योंकि वो noble gas है, वो इतने आसानी से नहीं करता, उसके लिए aqua regia चाहिए होता है, तुम्हें पता है, अभी देखो, यहाँ पे कुछ चीज़े लिखिए, मैं तुम्हें करके समझाता हूँ, पहला यह वाला देख लेते हैं, पहला iron वाला देख लेते हैं, वो moist air में oxygen, water, यह सारी चीज़ों के साथ react करेगा, और एक reddish layer बनाता है, यह reddish layer क्या होता है, fe2o3.h2o, अभी यह dot क्या किया, number of h2o कितने भी हो सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है तुम्हारा, इसी को rust कहते हैं बच्चो, इसको क्या कहते हैं, rust कहते हैं, समझ मैं, reddish layer जो form करता है, खराब होते होते हैं, यहाँ पे तुम देख सकते हैं, उसको rust कहते हैं, इसका formula क्या, fe2o3.h2o, अभी कहीं पे तुम्हें एन, कहीं पे x दिखेगा, मतलब number of water molecules अलग-अलग हो सकते हैं, अच्छा, अगर दूसरा वाला तुम देखोगे, तो यहाँ पे लिख करता है, और उसपे greenish layer बनाता है copper carbonate का, किसका, greenish layer बना देता है copper carbonate का, ठीक है, और इसी को कहते है, patination of copper, समझ रहें बच्चो, नीचे quiz में यह सारे question डालूंगा, तो पूरा देख लो, फिर quiz attend करना, ठीक है, तो copper कैसे खराब होते है, greenish layer बना करके, और greenish layer किस चीच का है copper carbonate का, उस किस से react करता है, carbon dioxide, clear, अच्छा, अगला question देखो, on exposure of air to the silver, अगर, मतलब, silver जो है तुमारा, वो air के exposure में आएगा, मान लो कि यह silver है, तो इस पे एक blackish layer बन के दिख रहा है तुम्हें, तुम्हारा भी pile oil खराब हो जाता हो गया, तो तुम निम्बूर अगरते हो जो तुमारे atomosphere में hydrogen sulfide है बच्छो, उसके साथ तुमारा silver react करता है, और silver sulfide बनाता है, simple, तो silver किस से react करता है, atomosphere के hydrogen sulfide के साथ, और क्या form करता है corrosion की नाम पे rust कैसा होता है, उस पे silver sulfide का, समझ मैं है, यहाँ पे iron oxide था, ferric oxide बोलते है, उसको copper carbonate बोलते है, इसको copper carbonate बोलते ह silver sulfide, clear है, यहाँ तक clear है, चलो, अब आगे बढ़ते हैं बच्छो, अब बात करते है, aluminium का, तो जो तुमारा aluminium है न, वो खुद का oxide बनाता है, मतलब aluminium react करता है, air से, oxygen से, water से, और aluminium oxide का एक layer बना देता है, क्या बना देता है, aluminium oxide का एक layer बना देता है, I hope कि तुम्हें यहाँ त जब read करोगे, तो तुम्हें उस part में वही चीज मिलने वाला है, ठीक है, तो अब देखो, prevention of corrosion, तो corrosion को prevent कैसे करोगे तो, अब देखो, simple सी बात, माल लो, माल लो कि यह वाला जो मेरे पास है चीज, इसके उपर अब corrosion होने वाला, यह metallic, metallic चीज मान लेते, यह ले लेते, यह से मेरे tripod है, इस छोटे से tripod को ले लेते, बच्चों, यह छोटे से tripod को ले लेते है, अब यह जो tripod है, इसमें यह metallic चीज है, अब माल लो कि यह metallic चीज पर corrosion होगा, तो इसको prevent करने के लिए मैं क्या करूँगा, एक तो मैं कर सकता हूँ, तो directly यह contact में नहीं आएगा, अगर यह करेगा, बाद इसमें जाएगा, are you getting it, तो मैं concept समझ में आ रहा होगा, तो वही चीज़े यहाँ पर लिखी हुई है, अगर तुम देखोगे, कि, देखो क्या लिखा है, various methods are used to protect the metals from corrosion, बहुत सारे method यूज किया जाते है, special attention इस बात को दिया जाता है, कि सारे method में, iron does not rust, मतल अब देखो, यहाँ पर, corrosion of metal can be stopped by keeping the metal isolated from direct contact of air, जैसे मैं तुम बता है न, इसको अगर direct contact से रोक ले, बीच में कुछ ला करके, तो corrosion को रोका जा सकता है, control किया जा सकता है, अगला देखो, the prevention of corrosion can be achieved in various way, and some of the methods are given below, तो यहाँ पर कुछ method ही है, बहुत सारे तरीकों में से, पह moisture, air and oxygen with the air is prevented and no reaction would occur between them, कह रहा है कि direct contact को avoid कर दो, ठीक है, उस पे कोई चीज का layer fix करके, direct contact को avoid कर दो, अच्छा, दूसरे में क्या बोला है, देखो, दूसरे में क्या बोला है, कि corrosion को prevent करने के लिए, तुम layer apply कर सकते हो, paint का, oil का, grease का, varnish का, इंसारी चीजों का, तो इससे भी तुमारा जो corrosion हो, prevent हो जाएगा, direct contact में नहीं आएगा, दोनों ही cases में, काफी simple है, अच्छा, थोड़ा से नीचे चलते हैं, और यहाँ पर जो बोला है, अगर तुम ये सारा का सारा part पढ़ोगे, तो तुम्हें दो चीजे समझी में आएगी, पहला चीज तुम्हें ये अब ये जो कड़ा है, ये एक metallic कड़ा है, और इसके ऊपर मैंने कोई तो layer लगा दिया, paint लगा दिया है, मानलो, अब क्या होगा, मानलो, ये paint थोड़ा सा इस part में से paint निकल गया, तो ये part जहां से paint निकल गया, उसके नीचे का metal, air, moisture के contact में आ जाएगा, अब क्योंकि वो उदर से साड़ना, start होगा, corrode होगा, पूरा का पूरा खराब हो जाएगा, तो paint करना, grease लगाना, varnish लगाना is not a permanent solution, क्योंकि थोड़ा सा भी कहीं से कुछ हटा, तो पूरे के पूरे को खराब कर देगा, तो यहाँ पर यही लिखा है, we cannot protect the articles permanently from rusting by painting them, the method of painting is suitable for a short time, बाकी य नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है, why do new iron sheet appear shiny, नए जो iron के sheets होते हैं वो shiny क्यों दिखते हैं, या फिर जो तुम nails वेगरा लाते हो ठीक है, यह shiny क्यों दिखते हैं, साथ में नीचे एक चीज और लिखा हुआ है, जो उसका जवाब ही है, और वो लिखा है, corrosion can be prevented by putting a layer of non-corredible metal on a corredible metal that is done by in many ways, मतलब यह बोल रहे हैं कि corrosion को prevent करने के लिए, जैसा में आपको बता है ताना, एक और reactive metal को उपर डाल दो, तो पहले वो react करेगा तो तुमारा जो base वाला है, जो तुमारा main है, वो protect हो जाएगा, simple है, काभी simple है, आजा, थोड़ा सा नीचे जाते हैं बच्चो galvanizing, ठीक है, अब देखो, तुम्हें galvanizing समझाता हूँ, अब ये वाला diagram देखे, बिल्कुल मत डरना, इतने detail में तुमको तो नहीं पढ़ना है, ये तुम 11-12 में जाके metallurgy पढ़ोगे, तब तुम्हें इतने detail में पढ़ना है, लेकिन फिलाल के लिए galvanizing को समझो, एक metal के उपर, अब metal बतातों कौन होगा, अगर हमें zinc का layer चड़ा रहे है, किसका, zinc का, zm, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं galvanizing, अब तुम्हें पता है, यहां पे देखो क्या लिखा है, in this method, a zinc layer is applied to prevent corrosion of iron or steel, iron or steel से ज्यादा reactive है तुमारा zinc, तो सबसे पहले corrosion किसका होगा, zinc का होगा zinc पहले react करेगा, तो बारा iron or steel protect हो जाएगा, for example, the signing of iron nails, pins, etc, in this method, corrosion of zinc occur first, because zinc is more electropositive than the iron, जो मैंने तुम्हें बताया था, after a few rainy season, the zinc layer goes off and the inner iron gets exposed and the corrosion rusting start, क्या बोल रहा है, कि कुछ बारिश के महीने जाने के बाद, कुछ बारिश के बाद, उपर के जो zinc है, वो धुल जाता है और जो तुम्हारा base metal, steel या फिर iron, वो contact में आ जाता है, भाई सब किस चीज के contact में आ जाता है, तुम्हारे air moisture के contact में आ जाता है, और फिर उसका corrosion स्टार्ट हो जाता है, काफी simple है, काफी simple है, मैं अभी बहुत आसानी से बता रहा हो तुमको, अब देखो, नीचे लिखा है surface of copper और brass vessel, एक greenish layer copper या brass पर form हो जाएगा, और ये जो greenish layer होता है, बच्चों, ये poisonous होता है, अगर इस porridge, अभी मानलो कि मेरे पास एक बरतन है, copper का, और उसके उपर greenish layer बन गया, और उसमें मैं कुछ डाल के खाता हूँ, पानी पीता हूँ, छाच पीता हूँ, लसी पीता तो क्योंकि वो greenish layer poison असर, वो मेरे अंदर जाएगा, तो मेरे को कोई नुकसान हो सकता हूँ, इससे protect करने के लिए हम tinning करते हैं, समझ मैं है, तो tinning is done to prevent all such damages, समझ मैं है, काफी simple है, tinning मतलब किसी भी चीज़ पे, मतलब देखो, यहाँ पे basically copper या brass बोला है, tin का, molten tin का layer चड यह तो मेरा वाला गाना है, याद रखना आगे quiz है, सब सीख लो और quiz को attend करो, अच्छा, tinning में क्या करते हैं, मतलब हैं, हम anod बनाते हैं, एक नया anod बना देते हैं, anod तुम्हें पता है, वो जगे होती है, जहाँ पे oxidation होता है, अभी देखो, क्या बोला है, देखो, अच् बता कि कोई मतलब नहीं, in this method, metals like copper, aluminium are coated with a thin and stronger layer of their oxide by means of electrolysis, तुम्हें electrolysis पता है, ठीक है, electricity का यूज करके ions को separate कर देते हैं, और बाद में किसी चीज़ पे layer चढ़ा, ठीक है, अब देखो, layer चढ़ाना आगे है, बस अलग कर देना, ठीक है, for this copper और aluminium article is used as anod, अब इसमें copper या aluminium को as anod, यूज करता हैं, यह याद रखना, copper या फिर aluminium, as this oxide layer is strong and uniform all over the surface, it is useful for prevention of corrosion, मतलब, समझाता हूँ, जाने तो, अभी छोड़ो, for example, the aluminium is anodized with the thin layer of aluminium oxide is formed, it obstructs the contact of aluminium with the oxygen and, जो, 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 मैं बता आता, तुम्हें क्या लिका है, ठीक है, तो उपठ लेना माँ तुम्ह aluminium है, यह मेरा हाथ aluminium है, ऐसा माल लो, कि यह aluminium है, मैं क्या करूँगा, इसके उपर एक aluminium oxide का layer चड़ा दूँगा, अब aluminium oxide anod का काम करेगा, anod वो जगह होता है, जहां पर oxidation होता है, at the end corrosion का मतलब भी oxidation होता है, ठीक है, अब एक term में बोल सकते हो, ठीक है, एक term में बोल सकते हो, ह aluminium oxide उपर है, वो जो anod है, वो उपर evenly distributed है, मतलब बहुत अच्छे से पटी लगाया है, उसका बहुत अच्छे से बनाया है, तो इस पे पहले corrosion होगा, तुमारा base aluminium protect हो जाएगा, अगर तुम्हें इसको और strong बनाना है, अगर तुम्हें इसको और strong बनाना है, तो तुमारा जो 10th में होता है, और मुझे कोई ऐसे सिखाता है, तो मैं exam में बिना बिना इसको पढ़े जाके लिख्या आता हूँ, क्योंकि मुझे लिखने आता है, अगर अगर जो है, नीचे जा, नीचे जा, नीचे जा, अचानक से नीचे जाएगा, इसका कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक ह भी देखा होगा, अगर तुम लड़की हो तो तुम रिलेट कर पाओगे, कि चांदी के ऊपर सोने का पानी चड़ा के दे दिया, तो समझ रहो, इसको बोलते हैं, मतलब किसी एक चीज़ पे, किसी इलेक्रोलाइसिस का योज़ करके, किसी और चीज़ का लेयर चड़ा दे सिंपल है, इससे भी क्या होता है, नीचे वाला प्रोटेक्ट हो जाता है, उपर वाले के कारण, कमाल है, ना, कमाल है, देखो ये कमाल, देखो क्या लिखा है, in this method a less reactive metal is coated on a more reactive metal by electrolysis silver plate spoon gold plated ornaments are example of this electroplated मतलब in this method a less reactive जो कम reactive है उसको coat करता है एक more reactive पे समझ रहे हो जो ज़्यादा reactive है उसके उपर कम reactive को कर रहे है अभी तक पीछे हम क्या कर रहे थे ज्यादा रेक्टिव वाला उपर ला रहे तब यहाँ पे ज़्यादा रेक्टिव वाले को नीचे रख रहा है अब कम reactive वाले को उपर रख रहे है अब वो क्योंकि कम reactive है तो उस पे कम उसका corrosion होगा तुम्हारा जो अंदर वाला है जो more reactive हो प्रोटेक्ट हो जाए यह याद रखना इलेक्ट्रो प्लेटिंग में ज्यादा reactive वाला नीचे होता है कम reactive वाला उपर होता उसकी coating चढ़ाता है इसका एक्जामपल है गोल्ड प्लेटेड और्नमेंट्स एक्सेटरा silver plated spoons इक्सेटर बच्चो अगला जो है वो मेरा फेवरेट है और वो है alloying आज काल के जमाने में metallic substance बहुत ज्यादा फॉर्म alloy के form में मिलते है तुम्हें अब मैं तुम्हें alloy का मतलब बताता हूँ फिर यहाँ पर दिखाऊंगा यह वाला line अगर तुम पढ़ोगे यहां से लेकर के यहां तक तो तुम्हें समझ में आएगा कि alloy जो है वो एक homogeneous mixture है अच्छा जिसमें specific proportion में metal या फिर non-metal या फिर metal metal को मिला करके एक नई चीज बनाई जाती है देखो क्या लिख्या है वापर पढ़ लेते हैं एक बाद देखो the homogeneous mixture formed by mixing a metal with other metal और non-metal in a certain proportion in a certain proportion मतला वो proportion decided होता है is called as alloy example के लिए देख लो तुम्हारा जो ब्रोंज होता है तुम्हारा जो ब्रोंज होता है वो copper और 10 से बना हो मिला करके क्या बनाया जाता है ब्रोंज बनाया जाता है similarly तुम्हारा जो stainless steel होता वो तीन चीजों को मिला करके बनाई जाती है जिसमें देखो क्या है it is an alloy made up of iron 74% chromium 18% and carbon 8% तो alloy से होता क्या है basically उसका corrosion नहीं होता जल्दी इसके पीछे पूरा मुद्दा जो इनके पीछे है वो है कि उसको ज्यादा उसकी durability को ज्यादा बढ़ाना ductility नहीं क्या रहा हो durability को ज्यादा बढ़ाना कि वो ज्यादा दित तक काम आ सके तो I hope बच्चों तुम्हें समझ में आ गया होगा alloying मतलब क्या होता है homogeneous mixture of a metal and a metal or a metal and a non metal in a certain proportion in a certain proportion in a certain proportion लिखा है is called as alloy I hope तुम्हें simple है काफी simple है बच्चों काफी simple है I hope कि तुम्हें भी simple लगा होगा और यह तुम्हें याद हो गया होगा नीचे एक important चीदी है और वो है तुम्हारा amalgam तो यह तुम पढ़ लेना amalgam क्या होता है it is an alloy of mercury ठीक है यह एक mercury का alloy होता है तो तुम इसके बारे में भी पढ़ ले हैं बहुत जल्दी लेकिन उसके लिए मैं सोच रहू एक तो 10 के सब्सक्राइबर या तो 15 के सब्सक्राइबर पर स्टार्ट करता हूं तो विन दोलों के बीच में मैं कन्फ्यूज हूं कि 10 के स्टार्ट कर दो सरक्कि 10 के 100-200 जूर है ठीक है मगर यार जला शेयर वेर करो इ नीचे एक कुईज का लिंक है मैं चाहता हूं कि सब लोग यह कुईज को जाकर के दे और इस वीडियो को लोगों तक शेयर करो कि वह जाके पढ़ेंगे और फिर से कहा रहा हूं यह समझाने के फॉर्मेट में मैं बच जाना कि यह टेस्बुक डाल करके समझा रहा है इंप कुईज का एंसर जरूर मतलब तुमारा एंसर नहीं क्या बलत रसको कुईज का जो तुमारा रिपोर्ट आएगा मतलब तुमारे जो भी पॉइंट्स आएंगे कुईज में 104-105-100 जो भी होंगे वो जरूर बताना नीचे कॉमेंट करके मैं देखूंग और प्रसनली मेरे सब्सक्राइब दिल मिलेगा चलो फिर बाइबाय टेकर और अपना अपना ख्याल लगना एंड हां कित स्माइले